जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं RPF की नई भर्ती के बारे में। आप में से काफ़ी स्टूडेंट का लगातार कमेंट आ रहा था कि RPF की नई भर्ती कब जारी किया जाएगा, यानी कि इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से शुरू होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको इसके बारे में बताने वाले हैं और इसकी जानकारी जो है एक एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में दिया गया है, तो वो भी आज की इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। तो अगर आप सभी भी कांस्टेबल एंड एसआई पोस्ट पर जाना चाहते हैं RPF के अंतर्गत, तो आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं ये एक न्यूज़पेपर का कटिंग है और इसी में जो है इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी दिया गया है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, बताया गया है रेलवे में सुरक्षा बलों की कमी, RPF की 9000 जवानों की भर्ती की सख्त जरूरत है। यहाँ पे आप सभी देखेंगे, यहाँ पे बताया गया है रेलवे में RPF के जवानों की कमी के चलते यात्रियों की सुरक्षा को लेकर सवाल उठ रहे हैं। 2018 में हुई RPF की भर्ती के बाद अब पुनः रेलवे सुरक्षा बलों में जवानों की भारी कमी आ रही है। आप सभी को पता है कि जो लास्ट आपका वैकेंसी था RPF का, यानी कि जो RPF का लास्ट वैकेंसी था वह 2018 में हुआ था और 2018 के बाद अभी तक एक भी वैकेंसी नहीं आया है, यानी कि तीन साल जो है आपका लगभग हो चुका है और अभी तक कोई भी वैकेंसी RPF के तरफ से जारी नहीं किया गया है, जिस कारण से यहाँ पे बताया गया है सुरक्षा बलों में जवानों की भारी कमी आ रही है। पूर्व रेल मंत्री पीयूष गोयल ने पिछले वर्ष RPF में 9000 जवानों की भर्ती की बात कही थी। दोस्तों ये जानकारी जो है 9000 जो भर्ती का जानकारी है ये 2019 के दिसंबर मंथ में ही जो रेलवे मंत्री पीयूष गोयल थे उनके द्वारा बताया गया था कि RPF के अंतर्गत 9000 पोस्ट पर भर्ती कंडक्ट कराया जाएगा। लेकिन आप अभी जो है आप सभी को बता दें कि अभी जो आपका वैकेंसी होगा वह अठारह हज़ार प्लस पोस्ट पर होने वाला है, क्योंकि जो 9000 का डाटा है वह 2019 का ही डाटा है। लेकिन अभी आप सभी को पता है दो साल के अंतर्गत जो है काफ़ी सारे सीट जो है RPF के अंतर्गत खाली हुए हैं, तो आपका वैकेंसी जो है अठारह हज़ार प्लस पोस्ट पर आपका होने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया है, लेकिन उसके बाद इसकी प्रक्रिया को आगे नहीं बढ़ाया गया और अब तक भी रेलवे सुरक्षा बलों में जवानों की कमी को पूरा नहीं किया जा सका है। इसके अलावा यहाँ पे आप सभी देखेंगे RPF में 9000 जवानों की भर्ती की जाएगी, जिसमें महिलाओं को 50% पद रखे जाएंगे। लेकिन अभी रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से इसके लिए कोई ऑफिशियली अधिसूचना नहीं जारी की गई है। इस वर्ष RPF की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर ऑनलाइन आवेदन शुरू हो सकते हैं। यानी कि यहाँ पे बताया गया है कि जो आपका ये वैकेंसी है ये इसी साल जारी होने वाला है, यानी कि 2021 में ही आपका ये भर्ती होने वाला है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि आप में से काफ़ी स्टूडेंट पूछते हैं कि इसकी ऑनलाइन अप्लाई आखिर कब से होगा।
तो इसके ऑनलाइन अप्लाई शुरू नहीं होने के पीछे एक ही कारण है, आप सभी को पता है कि रेलवे के अंतर्गत जो है आरआरबी ग्रुप डी की जो एग्जाम है, आप सभी को पता होगा ग्रुप डी के एग्जाम के बारे में। ग्रुप डी के एग्जाम के कारण जो है इसका भर्ती नहीं आ रहा है, क्योंकि ऑलरेडी जो है रेलवे विभाग के अंतर्गत जो है एनटीपीसी का जो है सेकेंड रिजल्ट जो है अभी सीबीटी का जो है अभी रिजल्ट नहीं आया है। इसके अलावा जो है आरआरसी ग्रुप डी का जो है एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है, जिस कारण से जो है इस भर्ती में देरी हो रहा है। तो जैसे ही आपका ग्रुप डी का एग्जाम समाप्त हो जाएगा उसके बाद ये वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये वैकेंसी जो है इस साल आपका होने की 100% संभावना है, क्योंकि वैकेंसी जो है काफ़ी दिनों से RPF में नहीं आ रहा है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। और आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी SSC Constable GD की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक यानी कि प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर लेना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन के आप सभी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। इसके अंतर्गत तिरपन प्रीवियस ईयर का जो है सॉल्व पेपर दिया गया है। और आप सभी को पता है कि SSC GD की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर बनाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट और कंप्लीट गाइड भी आता है, तो आप सभी इन तीनों बुक को परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, या आप सभी ऑफलाइन मार्केट से भी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। अगर कोई भी सवाल हो आप सभी को RPF भर्ती को लेकर तो आप सभी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।